hello guys, आज मैं आपको बताऊंगा AFMC pune के बारे में, यानी armed force medical college Pune. यह पूरे इंडिया का सेकंड नंबर पर मेडिकल कॉलेज है। आज हम इस वीडियो में देखेंगे इसका admission process, eligibility criteria, cut off, interview, fees, benefit and disadvantages. Cut off, admission through NEET only. इसमें सिर्फ NEET के द्वारा एडमिशन होता है, जिसमें बॉयज़ को 580 प्लस मार्क्स लाने होते हैं और गर्ल्स को 610 plus marks. Admission process, इसमें एडमिशन NEET के द्वारा होता है। रजिस्ट्रेशन एमसीसी काउंसलिंग के द्वारा होती है। एमसीसी काउंसलिंग 1750 बच्चों को सेलेक्ट करती है, जिसमें से 1170 बॉयज़ होते हैं और 508 गर्ल्स होती हैं, सॉरी 580 गर्ल्स होती हैं। इसके अंदर आपके दो एग्ज़ाम होते हैं, टोलर और PAT, test of English language and reasoning, physiology assignment test. ये दोनों टेस्ट आपके 80 मार्क्स कैरी करते हैं। आपके NEET के स्कोर और टोलर और पैट के स्कोर को मिलाकर आपके टोटल 800 स्कोर बन जाते हैं। अब इन 800 स्कोर को 4 से डिवाइड कर दिया जाता है, फिर आपके पास 200 स्कोर रह जाते हैं। उसके बाद आपका इंटरव्यू होता है। ये इंटरव्यू 50 मार्क्स कैरी करता है, जहाँ पर NEET और टोलर और पैट तीनों मिलकर 200 मार्क्स कैरी करते हैं, वहाँ पर ये अकेला ही 50 मार्क्स की वेटेज रखता है। तो आपके फिर 250 मार्क्स में से 145 कैंडिडेट सेलेक्ट होते हैं, जिनमें से 115 बॉयज़ होते हैं और 30 गर्ल्स होती हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया 10+2, इसमें एलिजिबिलिटी है आपके ट्वेल्थ में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी में कम से कम 50% मार्क्स आने ही चाहिए। कैंडिडेट की एज कम से कम 17 साल होनी चाहिए और उसके NEET में स्कोर कम से कम 580 से 610 के बीच में तो होने ही चाहिए। इंटरव्यू, इसका इंटरव्यू यूपीएससी के इंटरव्यू की तरह हार्ड नहीं होता, पर यह अपनी एक अलग वेटेज रखता है। इसका इंटरव्यू 50 मार्क्स का होता है। इसमें कॉमन क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपकी हॉबी के बारे में, आपके पापा मम्मी के बारे में कि आपके पापा क्या काम करते हैं। जैसे कि आपके पापा अगर आर्मी में हैं तो वो आपको आर्मी के बारे में सारे क्वेश्चन पूछेंगे। अगला है हॉबी। अगर आपकी कोई हॉबी है वो आपसे आपकी हॉबी पूछेंगे। जैसे कि आपकी हॉबी क्रिकेट है तो वो आपसे क्रिकेट के बारे में क्वेश्चन पूछेंगे, आपको उन क्वेश्चन का सही जवाब देना होगा। अगला है वेल ड्रेस्ड। तो आप जब भी इंटरव्यू के लिए जाए तब आपको फॉर्मल ड्रेस में जाना है, यानी पैंट कोट पहनकर जाना है। कंडीशन, AFMC ने अपनी एक कंडीशन रखी हुई है कि जो भी बच्चा वहाँ से mbbs, MD या कोई भी कोर्स करता है उसे आर्मी, नेवी और एयरफोर्स में ही लगना होता है, और अगर वह ऐसा नहीं करता तो उसको 21 लाख रुपए AFMC को देने होते हैं।
बेनिफिट क्या है AFMC में एडमिशन पाने की? फ़ीस, वहाँ पर फ़ीस ज़ीरो है। अगर आप वहाँ अगर आप आर्मी, नेवी और एयरफोर्स में जाना चाहते हैं तब। एमडी और एमएस, वहाँ ज़्यादातर मेडिकल के स्टूडेंट पहले NEET यूजी देते हैं, फिर mbbs करते हैं, फिर NEET पीजी देते हैं, फिर एमडी एमएस में उनका कॉलेज में सिलेक्शन होता है। तो यहाँ पर ये बेनिफिट है कि आपको NEET पीजी नहीं देना पड़ेगा, आपका डायरेक्ट ही AFMC में ही एमडी और एमएस आप कर सकते हैं। एनवायरनमेंट वहाँ का बहुत ही इको फ्रेंडली है, वहाँ के सीनियर्स अपने जूनियर्स की बहुत रिस्पेक्ट करते हैं और उनका साथ भी देते हैं। फिटनेस, वह आर्मी का एरिया है तो वहाँ पर फिटनेस का आपका अलग से ख्याल रखा जाता है। रोज़ सुबह कैंपिंग होती है, बहुत कुछ होता है। डायरेक्ट ऑफिसर, और सबसे बड़ा बेनिफिट है कि अगर आप AFMC से पढ़ रहे हो तो आप डायरेक्ट ऑफिसर ही निकलोगे। इंटर्नशिप, सैलरी, आपको इसमें इंटर्नशिप में मिनिमम पचास हज़ार से साठ हज़ार तक सैलरी मिल जाती है, वो भी आपके ज़ीरो एक्सपीरियंस पे। Thank you. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और अगर आपको इस वीडियो से लेकर कोई भी क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। मैंने इसकी एक अलग से वीडियो बनाई हुई है कि AFMC में जाने के लिए आपकी हाइट कितनी होनी चाहिए, वेट कितनी होनी चाहिए, आपके स्पेक्स का डायोप्टर क्या होना चाहिए। मैंने इसके ऊपर एक अलग से वीडियो बनाई है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ पर जाकर इसको, इस वीडियो को देख सकते हैं। तो thank you, bye bye.